नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति, आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे शुरुआत हेडलाइंस के साथ। उरी हमले के दोषियों को कड़ी सजा देने का प्रधानमंत्री का ऐलान। संयुक्त राष्ट्र महासभा में विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का संबोधन आज। ढाई महीने बाद कश्मीर में खुले बाजार और पेट्रोल पंप। बाढ़ से तेलंगाना में स्थिति गंभीर, 11 की मौत। आंध्र, तेलंगाना और कर्नाटक में एनडीआरएफ की 17 टीमें तैनात। विदर्भ में आज भारी बारिश की चेतावनी। आठ उपग्रहों को लेकर पीएसएलवी सी थर्टी फाइव थोड़ी देर में भरे, भरेगा उड़ान। समुद्र और मौसम से जुड़ी जानकारियाँ जुटाने में मिलेगी मदद। अमेरिका, कनाडा और अल्जीरिया के पाँच उपग्रह भी शामिल। कानपुर टेस्ट में इतिहास बनाने की ओर भारत। पाँच ओवर मैच में जीत के लिए छह विकेट की दरकार। 200 विकेट लेकर आर अश्विन बने सबसे तेज गेंदबाज। सीरिया पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक। रूस और अमेरिका ने एक दूसरे को ठहराया जिम्मेदार। अलेप्पो में हवाई हमलों में अब तक डेढ़ सौ से ज्यादा की मौत। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज आज संयुक्त राष्ट्र महासभा को संबोधित करेंगी। यहाँ वो आतंकवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान को बेनकाब करेंगी। अपने भाषण में सुषमा स्वराज पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के आरोपों का जवाब देंगी। भारत यूएन में पाकिस्तान के खिलाफ पुख्ता सबूत पेश कर सकता है जो उरी आतंकी हमलों की जांच के दौरान सुरक्षा एजेंसियों को हाथ लगे हैं। पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग थलग करना अब भारत के एजेंडे में है। इससे पहले विदेश राज्य मंत्री एम जे अकबर ने संयुक्त राष्ट्र में कहा कि हमले में पाकिस्तान का हाथ होने के पुख्ता सबूत हैं और आतंकवाद को लेकर दुनिया भारत के रुख से सहमत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर दोहराया है कि उरी हमले के दोषियों के दोषी सजा पाकर रहेंगे। मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि कश्मीर के लोग देश विरोधी ताकतों को समझने लगे हैं। वो ऐसे तत्वों से अपने आप को अलग करके शांति के मार्ग पर चल पड़े हैं।
बीते दिनों जम्मू कश्मीर के उरी सेक्टर में बारह वीर सपूतों को हमने
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में उरी आतंकी हमले में शहीद हुए जवानों को श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि दोषियों को हरगिज बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि हमले में हुआ नुकसान पूरे राष्ट्र का है।
बोलती नहीं है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सेना बोलती नहीं है, सेना पराक्रम करती है।
सेना पराक्रम करती
उन्होंने बताया कि कश्मीर में पिछले दिनों उपजे आक्रोश को कैसे रचनात्मक कार्यों में लाया जा सकता है।
उसने लिखा है, उरी आतंकवादी हमले के बाद देश में शोक भी है, आक्रोश भी है और ये क्षति सिर्फ उन परिवारों की नहीं है जिन्होंने अपना बेटा खोया, भाई खोया, पति खोया। ये क्षति पूरे राष्ट्र की है कि दोषी सजा पाकर के ही रहेंगे। के नागरिक देश विरोधी ताकतों को भली भांति समझने लगे।
प्रधानमंत्री ने कहा कि कश्मीर के लोग अब शांति चाहते हैं और उन्हें अपनी सेना पर भरोसा है।
हर माँ बाप की इच्छा है कि जल्द से जल्द स्कूल कॉलेज पूरी तरह काम करे। किसानों को भी लग रहा है कि उनकी जो फसल फल वगैरह तैयार हुए हैं वो हिंदुस्तान भर के मार्केट में पहुंचे, आर्थिक कारोबार भी ठीक ढंग से चले और पिछले कुछ दिनों से कारोबार सुचारू रूप से चलना शुरू भी हुआ है।
प्रधानमंत्री ने पैरा ओलंपिक में दिव्यांग खिलाड़ियों के शानदार प्रदर्शन के लिए उनकी तारीफ की।
उनके
प्रधानमंत्री ने कहा कि ग्रामीण भारत में अब तक करीब करीब ढाई करोड़ शौचालय का निर्माण हो चुका है और आने वाले एक साल में डेढ़ करोड़ और शौचालय बनाने का इरादा है।
राज्यों के बीच, जिले जिले के बीच खुले में शौच जाने की आदत से मुक्ति की दिशा में पोरबंदर जो कि महात्मा गांधी निर्माण होगा और आने वाले एक साल में
स्वच्छता मिशन के बारे में जानने के लिए उन्होंने एक नए फोन नंबर का भी ऐलान किया।
1869 में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था।
इसके अलावा कई और मुद्दों पर प्रधानमंत्री ने अपने विचार साझा किए।
शौचालय निर्माण के लिए जागरण अभियान चलाया अवसर और आज से उनके जन्म की शताब्दी वर्ष।
ये मन की बात कार्यक्रम का चौबीसवां संस्करण था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने कहा है कि उरी आतंकी हमले के बाद सरकार की कूटनीतिक कोशिशों से पाकिस्तान अलग थलग पड़ गया है। कोझिकोड में बीजेपी राष्ट्रीय परिषद की बैठक में उन्होंने कश्मीर को भारत का अभिन्न अंग बताया और कहा कि पार्टी पूरी तरह सेना और सरकार के साथ खड़ी है। उन्होंने उरी आतंकी हमले को भारत पर पाकिस्तान की ओर से थोपे गए लंबे युद्ध का हिस्सा बताया। साथ ही कहा कि भारत पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद का करारा जवाब देने के लिए प्रतिबद्ध है।
यह एक लंबी लड़ाई है जो हम पर हमारे पड़ोसी द्वारा थोपी गई है। उरी का हमला उसका एक पड़ाव मात्र है, उसका अंतिम परिणाम नहीं है। अंतिम विजय हमारी होगी। प्रधानमंत्री जी ने भी देश की जनता को दोषियों को दंडित करने का आश्वासन दिया है।
उरी हमले के बाद मोदी सरकार पर सभी विपक्षी दलों का निशाना जारी है। बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने कहा कि पाकिस्तान के मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनता को गुमराह कर रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार के पास पाकिस्तान के खिलाफ कोई ठोस नीति नहीं है और अपनी कमजोरियों से लोगों का ध्यान बांटने के लिए अब पाकिस्तान को गरीबी, बेरोजगारी के खिलाफ जंग लड़ने की सलाह दी जा रही है। शनिवार को कोझिकोड में एक जनसभा में नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान की जनता को गरीबी और बेरोजगारी के खिलाफ जंग छेड़ने की चुनौती दी है।
देश के लोग केंद्र की सरकार से व खासकर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से ऐसे ऐसे ठोस आश्वासन व ऐसी प्रभावी कार्रवाई की उम्मीद करते हैं कि इन घटनाओं की बार बार या पुनरावृत्ति न हो सके।
जम्मू कश्मीर के सभी इलाकों से कर्फ्यू हटा लिया गया है। स्थिति में सुधार के बाद ये फैसला लिया गया है। राज्य के ज्यादातर इलाकों में दुकानें, व्यापारिक प्रतिष्ठान कल खुल गए। सड़कों पर लोगों की आवाजाही देखने को मिली। 9 जुलाई के बाद पहली बार बाजार और बड़े प्रतिष्ठान खुले हैं। श्रीनगर समेत घाटी के छोटे और बड़े शहरों के बाजारों में रौनक लौट आई है। हालाँकि कानून और व्यवस्था की स्थिति को बहाल रखने के मद्देनजर लोगों के एक साथ जमा होने पर प्रतिबंध है। बीजेपी राष्ट्रीय परिषद की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सबका साथ सबका विकास नारे को लेकर सरकार की प्रतिबद्धता जताई। उन्होंने धर्मनिरपेक्षता, संतुलित विकास और चुनाव सुधार पर भी जोर दिया। साथ ही केरल में पार्टी कार्यकर्ताओं पर हमले की आलोचना भी की है।
प्रतिनिधि वंदे मातरम के लिए अपने स्थान पर खड़े रहें।
कोझिकोड में बीजेपी राष्ट्रीय परिषद की बैठक के आखिरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पार्टी के विकास में पंडित दीनदयाल उपाध्याय के योगदान का खास जिक्र किया।
मैं श्रीमती।
प्रधानमंत्री ने लोकतंत्र की मजबूती के लिए चुनाव सुधार पर जोर दिया। साथ ही उन्होंने देश की समस्याओं के समाधान के लिए विकास को जरूरी बताया।
कालीकट के रूप में जाना जाता देश की समस्याओं का समाधान मात्र ही मात्र विकास में है। समाज के प्रति खाई मिटानी है तो नीचे के तबके लोगों का विकास खाई मिटाने में मदद करेगा।
प्रधानमंत्री ने पर्यावरण को लेकर महात्मा गांधी के योगदान को भी याद किया। उन्होंने कहा कि भारत इस साल गांधी जयंती के मौके पर 2 अक्टूबर को पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौते का अनुमोदन करेगा।
और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी जिनकी हम शताब्दी मनाने जा रहे हैं, उसे कभी-कभी मन में संकोच होता है, शायद दोषी कुछ लोग होंगे।
प्रधानमंत्री ने सबका साथ सबका विकास को लेकर सरकार की प्रतिबद्धता भी जताई।
अब भी आशा जीवित है। दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित, गांव, गरीब, किसान, ये हमारे राजनीतिक नारे नहीं हैं।
यह हमारा कमिटमेंट है। सबका साथ सबका विकास,
बैठक में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जन्मशती को गरीब कल्याण वर्ष के रूप में मनाने का फैसला भी लिया गया।
सतत जागरूक रहना पड़ता है,
विशाल दहिया, Rajya Sabha TV, कोझिकोड।
सतत पुरुषार्थ करना पड़ता है।
बीजेपी राष्ट्रीय परिषद की बैठक में जहाँ गरीबों के उत्थान के लिए मिलकर काम करने पर जोर दिया गया, वहीं दलितों की मौजूदा स्थिति के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया गया। संकल्प में कहा गया कि कांग्रेस शासनकाल के दौरान कमजोर वर्गों के लोगों को बुनियादी सुविधाओं के पारदर्शी आवंटन से वंचित रखा गया। इस वजह से गरीब और गरीब होते गए। संकल्प में समाज के वंचित तबके के लिए सामाजिक न्याय हासिल करने को लेकर सामाजिक सौहार्द को प्रोत्साहित करने की दिशा में काम करने का संकल्प व्यक्त किया गया। अमेरिका ने पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौते को अनुमोदित करने के भारत के फैसले का स्वागत किया है। भारत में अमेरिका के राजदूत रिचर्ड वर्मा ने ट्वीट करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस बारे में ऐलान करने को लेकर बधाई दी है। पिछले दिसंबर में पेरिस बैठक के दौरान 190 से ज्यादा देशों ने ग्लोबल वार्मिंग पर लगाम लगाने के लिए महत्वाकांक्षी सीमा का लक्ष्य तय करने पर सहमति जताई थी। पेरिस समझौते के लागू होने के लिए ऐसे कम से कम 55 देशों से इसके अनुमोदन की जरूरत है। गृह मंत्रालय की शिकायत पर दिल्ली पुलिस ने इशरत जहां मामले से जुड़े गायब दस्तावेजों के सिलसिले में प्राथमिकी दर्ज कर ली है। दिल्ली पुलिस उन परिस्थितियों की जांच करेगी जिनमें ये फाइलें गुम हुई हैं। इससे पहले अतिरिक्त सचिव की अध्यक्षता वाली जांच समिति ने निष्कर्ष दिया था कि सितंबर 2009 में दस्तावेजों को जानबूझकर या अनजाने में हटा दिया गया या वो गायब हो गए। और कुछ ही पलों में एक और इतिहास इसरो रचने जा रहा है। भारत के स्कैटसेट वन उपग्रह प्रक्षेपण के लिए पूरी तरह से तैयार है और कुछ ही पलों बाद सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसे प्रक्षेपित किया जाएगा।
हम करें और उसके बाद शेष सात उपग्रहों को कक्षा में प्रक्षेपित करें।
P S L V C thirty five को स्कैटसेट वन समेत आठ उपग्रहों को ये लेकर जाएगा और फिलहाल हम इसकी सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं, पूरी तैयारी है।
इस समय हम लगभग 30 सेकंड की दूरी पर प्रक्षेपण सभी कुछ अपेक्षानुसार अबाध रूप से जारी।
ये पहला मौका होगा जब पीएसएलवी दो अलग-अलग कक्षाओं में उपग्रहों को प्रक्षेपित करने वाला है।
हम लगभग साढ़े छह सेकंड पूरी कर चुके हैं और अब केवल 30 सेकंड की दूरी पर।
स्कैटसेट का वजन 377 किलो है।
Now, just 15 seconds from launch, we go for few seconds, have a feel of the launch.
ये समुद्र और मौसम से जुड़ी जानकारियां जुटाएगा।
Seven, six, five, four, three, two, one, zero, plus one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
PS1 and ground strap-ons ignited. Vehicle lift off normal.
प्रक्षेपण ज्वलन बिल्कुल सामान्य, आकाश की ओर उठता हुआ PSLV और जोरदार गड़गड़ाहट, उसकी जोरदार आवाज हमारे कानों तक, कमेंट्री बॉक्स तक बिल्कुल सुनाई पड़ती हुई।
plus ten seconds. Tracking. Plus fifteen seconds. Plus twenty seconds. Plus twenty five seconds.
अपने गंतव्य पथ तक पीएसएलवी सी पैंतीस आठों उपग्रहों को लेके
Air strap-ons ignited.
Plus thirty seconds.
आकाश में बढ़ता हुआ।
Stage performance normal.
All the six strap-ons plus the core are ignited now.
Plus thirty five seconds.
The full power of PSLV is now on, and the PSLV is right now negotiating the very dense atmosphere and intense gravity of Earth.
Plus forty seconds. Plus forty five seconds. Plus fifty seconds.
In 2 seconds, four strap-ons ignited on ground have burnt out, and we are going to separate them in another 10 seconds.
Fifty five seconds.
The mission is perfectly normal and everything is as we have planned.
Plus one minute.
छोटे-छोटे बादलों के टुकड़े, टुकड़ों ने उसके गंतव्य पथ को हमसे छुपा लिया है, लेकिन पीएसएलवी बिल्कुल हमसे दूर जाते हुए सामान्य परफॉर्मेंस, सामान्य निष्पादन के साथ आकाश की ओर लगातार बढ़ता हुआ और निष्पादन बिल्कुल सामान्य, जैसी अभी आपने घोषणा सुनी।
Ground and strap-on separated. Start 1 and 2 in main auto.
इस समय करीब छियासी सेकंड का समय बीत चुका है। हम लोग 1.3 kilometre प्रति सेकंड का वेग
Plus one minute thirty seconds.
Air lit strap-on separated.
प्राप्त कर चुके हैं और करीब करीब श्रीहरिकोटा से 35 किलोमीटर की दूरी व्यतीत कर चुके हुए ऊंचाई करीब करीब 50 किलोमीटर प्राप्त कर चुके हैं।
First stage performance normal.
The first stage is going to burn out in around 5 seconds from now, and the second stage will be ignited on the burnout of the first stage.
जी हाँ, जो स्ट्रैप-ऑन्स लगे होते हैं वो पहले अलग हो जाते हैं
PS1 stage separated. PS2 engine started.
हो गया.
और
Plus two minutes.
Second stage is ignited.
जी हाँ अभय जी, बड़े महत्वपूर्ण क्षण होते हैं जब इस तरह के प्रक्षेपण के में समय में जब सेपरेशन होता है तो।
Second stage performance normal.
Yes, Alok, trans-, uh, the transition from one stage to another is a very complex process, and it has to be very closely monitored and designed that the burnt out stage leaves the first, uh, ongoing stage in a very perfect manner.
Trivandrum tracking in main auto.
As we are seeing now, the designs which we have made are being demonstrated in this flight repeatedly, and, uh, every time it happens well, we gain confidence.
बहुत बहुत धन्यवाद अभय जी। जैसा कि अभय जी बता रहे थे, ये लगातार यान के ऐसे घटनाओं से जुड़े हुए हैं।
Heat shield separated.
जी हाँ, हीट शील्ड, पेलोड फेयरिंग जो है वो भी अलग हो चुकी है और इस समय हम करीब करीब 170 सेकंड के समय के दूरी पर और 2.3 किलोमीटर प्रति सेकंड का वेग प्राप्त करते हुए अपने गंतव्य तक।
तो पहला मौका इतिहास आज रचा जा रहा है। पीएसएलवी दो अलग अलग कक्षाओं में उपग्रह को प्रक्षेपित करेगा, ऐसा पहला मौका होगा जिसका प्रक्षेपण अभी किया गया है। और आपको बता दें कि पीएसएलवी उपग्रह लॉन्च मिशन कहा जा रहा है कि अब अब तक का सबसे लंबा ये लॉन्च मिशन है और एक मौसम संबंधी और सात अन्य ग्रुप उपग्रह हैं। इनमें तीन भारतीय और पांच विदेशी सैटेलाइट भी हैं। तो तमाम खूबियों से भरा ये प्रक्षेपण हुआ है। फिलहाल यहाँ हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, खबरें लगातार जारी हैं।
आज सरोकार में बात हमारे देश की संसद से पारित कानूनों के हाल और उनके अमल पर उठते सवालों की।
जो देश के अंदर अंग्रेजों के ज़माने में जुर्म नहीं होता था वो आज की डेट में होता है।
आपको कानून लागू नहीं करना है तो ऐसे रूल्स बना दीजिए जिसका प्रभाव जो है रेहड़ी वालों को फायदा ही नहीं मिलेगा।
एमसीडी रिपोर्ट दिल्ली सरकार को नहीं करती है, दिल्ली पुलिस दिल्ली सरकार को रिपोर्ट नहीं करती है।
प्लानिंग कमेटी का होना बहुत ज़रूरी है। जब तक प्लानिंग कमेटी नहीं होगी तब तक कुछ नहीं हो सकेगा।
एक स्ट्रीट वेंडर प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाई जाए।
देखिए सरोकार सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक में भारी बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त है। केंद्र ने तीनों राज्यों में एनडीआरएफ के सत्रह दल तैनात किए हैं। तेलंगाना में बारिश से जुड़े हादसों में मरने वालों की तादाद बढ़कर ग्यारह हो गई है, जबकि हजारों लोग अभी भी फंसे हुए हैं। मौसम विभाग ने तीनों राज्यों में भारी बारिश की आशंका जताई है।
आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बाद अब कर्नाटक में भी भारी बारिश के चलते बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए हैं। तस्वीरें गुलबर्गा जिले की हैं, जहां लोगों को सुरक्षित स्थानों तक पहुंचाने का काम जोरों से चल रहा है। हालात के मद्देनजर कर्नाटक में एनडीआरएफ की सात टीमों को तैनात किया गया है। वहीं राहत और बचाव काम में सहूलियत के लिए नावों की तादाद बढ़ा दी गई है।
The six persons in Shabad city and AC Sedam he rescued the five persons in Shankarwadi. So both operations were done by local officers using local people. The time the NDRF could come, the operation was over, and we appreciate the officers and local staff who could successfully do the operation.
वहीं तेलंगाना में भी हालात कुछ अलग नहीं हैं। राज्य के हैदराबाद और मेडक में बारिश से जान माल का काफी नुकसान हुआ है। इसके अलावा रिहायशी इलाकों में पानी भरने से लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालात को देखते हुए सेना को तैनात किया गया है।
It's a very big problem which you are facing here. When it, heavily when it comes, the walls all are broken down. You can see all the walls broken down. Inside the church, the water was more than four feet filled up, and snakes and all are roaming around here.
मौसम विभाग ने अगले दो दिन तक इन राज्यों में भारी बारिश की आशंका जताई है। लिहाजा गोदावरी समेत कई नदियों का जलस्तर बढ़ सकता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
महाराष्ट्र में मराठा समाज का गुस्सा उबाल पर है। लगभग एक दर्जन जिलों में मराठा समाज मूक मोर्चा निकाल रहा है। इस कड़ी में रविवार को हजारों लोग पुणे में इकट्ठा हुए। खामोश प्रदर्शनकारी मराठा समाज के लिए शिक्षा और नौकरी में आरक्षण की मांग कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने कोपर्डी में नाबालिग के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या के दोषियों को फांसी देने की भी मांग की। मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने इस मामले के सुलझने की उम्मीद जताई है। उन्होंने कहा कि सरकार प्रदर्शनकारियों की मांगों पर गंभीरता से विचार कर रही है। अफ्रीका के साथ रिश्तों को नई दिशा देने के लिए उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी आज पाँच दिनों की यात्रा पर नाइजीरिया और माली के लिए रवाना होंगे। उनकी यात्रा का मुख्य उद्देश्य इन दोनों देशों के साथ व्यापारिक, रक्षा और रणनीतिक संबंध बढ़ाना है। संयुक्त राष्ट्र में बदलाव और आतंकवाद के खिलाफ प्रस्ताव पर समर्थन के लिए भी दोनों देशों का खासा महत्व है।
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी दो अफ्रीकी देशों की यात्रा पर आज रवाना हो रहे हैं। दौरे के पहले पड़ाव में वो नाइजीरिया पहुंचेंगे, जहां राष्ट्रपति मोहम्मद बुहारी के साथ शिखर वार्ता होगी। इस यात्रा में दोनों देशों के बीच कुछ समझौतों पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद है। उपराष्ट्रपति लागोस में नेशनल डिफेंस कॉलेज और संयुक्त बिजनेस फोरम के अलावा लागोस विश्वविद्यालय में छात्रों को संबोधित करेंगे। साथ ही लागोस और अबुजा में भारतीय समुदाय से भी मिलेंगे।
The President of Nigeria, along with a high-powered delegation, had participated in the third India-Africa Forum Summit held in New Delhi in October 2015. Honorable Vice President's visit intends to further strengthen the strategic partnership between the two countries, expand and diversify bilateral economic engagement, and explore new avenues of partnership on a wide range of issues of shared common interest.
यात्रा के अगले चरण में उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी 29 और 30 सितंबर को माली जाएंगे, जहां वो माली में राष्ट्रपति इब्राहिम बुबाकर कीता और प्रधानमंत्री मोदिबो कीता से मिलेंगे। इसके अलावा माली की राष्ट्रीय असेंबली को भी संबोधित करेंगे।
India has been a steadfast partner of Mali's reconstruction efforts, development, and growth. India has extended seven lines of credit amounting to US dollars 353.60 million to Mali. Five of the LOC projects have been implemented in the areas of agriculture machinery, electrical transmission and distribution, and supply of railway coaches and locomotives.
Nigeria और माली अफ्रीका के दो मुस्लिम बहुल देश हैं। दोनों ही देश भारत की रणनीतिक जरूरतों के लिहाज से काफी अहम हैं। खासकर नाइजीरिया समुद्री सुरक्षा के लिए भी जरूरी है। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
अमेरिका में राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार हिलेरी क्लिंटन और उनके रिपब्लिकन प्रतिद्वंदी डोनाल्ड ट्रंप के बीच पहली बहस से पहले राजनीति चरम पर है। ओपिनियन पोल में दोनों के बीच कड़ी टक्कर होने का अनुमान जताया गया है। दोनों के बीच तीन बहस होनी है, जिसमें पहली न्यूयॉर्क शहर से एक घंटे की दूरी पर हैम्पस्टीड के हॉफ्स्ट्रा यूनिवर्सिटी में होनी है। एक महीने बाद दोनों होने वाले चुनाव की खातिर दोनों नेताओं के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है।
सीरिया में बिगड़ते हालात पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक में चर्चा हुई। सुरक्षा परिषद की बैठक में सभी पक्षों से सीरिया में हिंसा खत्म करने और शांति बहाली की अपील की गई। अमेरिका ने सीरियाई सेना की कार्रवाई को जहां बर्बरतापूर्ण करार दिया, वहीं रूस ने विद्रोहियों पर हिंसा भड़काने का आरोप लगाया। इस बीच अलेप्पो में सरकार और विद्रोहियों के बीच भीषण संघर्ष जारी है। सीरियाई सेना के ताजा हमले में 26 लोग मारे गए हैं।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक में सीरिया में जारी हिंसा पर चिंता जताई गई। संयुक्त राष्ट्र में अमेरिकी राजदूत सैमंथा पावर ने कहा कि Syria में रूस की कार्रवाई आतंकवाद विरोधी लड़ाई नहीं बल्कि बर्बरता है।
Russia and Assad have reportedly launched more than 150 airstrikes, people who have suffered horribly in the five and a half years of
उन्होंने सीरिया पर अपने ही लोगों को मारने का आरोप लगाया।
Russia and Assad have reportedly launched more than 150 airstrikes over the last 72 hours, killing at least 139 people and injuring hundreds more, laying waste to what is left of an iconic Middle Eastern city. The humanitarian convoys, hospitals, and first responders desperately to keep people alive.
वहीं यूएन में रूस के राजदूत विटाली चुरकिन ने कहा है कि Syria में शांति बहाल करना चुनौती बन चुका है। रूस ने विद्रोहियों पर संघर्ष विराम के उल्लंघन का आरोप लगाया।
В результате на территории Сирии орудуют сотни вооруженных группировок. Территорию страны бомбят все, кому не лень. Возвращение страны к миру стало почти невозможной задачей.
Syria के लिए संयुक्त राष्ट्र के विशेष दूत स्टेफान डी मिस्तूरा ने कहा है कि अलेप्पो में आतंक चरम पर है, वहां लोगों की जिंदगी बद से बदतर होती जा रही है।
السياسي والعسكري للمجموعات الإرهابية.
उधर सीरिया ने फिर से पूरे अलेप्पो पर दोबारा कब्जा करने का दावा किया है।
فتسييس الأزمة الإنسانية بهدف تحقيق مآرب بعيدة كل البعد عن الأهداف الإنسانية وعن مصالح الشعب السوري لن يؤدي إلى شيء.
अलेप्पो के बिगड़ते हालातों के बारे में चर्चा करने के लिए Britain, France और America ने सुरक्षा परिषद की आपात बैठक बुलाई थी।
Is something that has been written down in all of the documents. Nothing.
इस बीच विद्रोहियों के कब्जे वाले पूर्वी अलेप्पो में रूस और सीरियाई सेनाओं के जमीनी और हवाई हमले जारी हैं। यहां हाल के दिनों में डेढ़ सौ से ज्यादा हवाई हमले हो चुके हैं, जिसमें डेढ़ सौ से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
पूर्वी अफगानिस्तान में एक सैन्य अभियान में पाकिस्तानी तालिबान कमांडर आजम खान तारिक समेत 11 आतंकवादी मारे गए हैं। तारिक के सिर पर दो करोड़ रुपए का इनाम था। रविवार को आतंकी संगठन सजना ग्रुप के प्रवक्ता ने बताया कि अफगान और नाटो सुरक्षा बलों के हवाई हमले में तहरीक तालिबान पाकिस्तान का पूर्व प्रवक्ता तारिक मारा गया है। यह आतंकी समूह मई 2014 में तहरीक तालिबान पाकिस्तान से अलग हुआ था। प्रवक्ता के मुताबिक इस हवाई हमले में तारिक का बेटा और नौ आतंकी भी मारे गए हैं।
और बात करते हैं क्रिकेट की। कानपुर में चल रहे पहले टेस्ट पर भारत ने पकड़ मजबूत कर ली है। टीम इंडिया को आज आखिरी दिन मैच जीतने के लिए छह विकेट की दरकार है। न्यूजीलैंड को जीत के लिए चार सौ चौंतीस रन का लक्ष्य मिला, जिसके जवाब में उसने दूसरी पारी में खराब शुरुआत करते हुए तिरानवे रन पर चार विकेट गंवा दिए।
सबसे होनहार अगले तीन ओवरों में तो आप समझ सकते हैं शाम की फ़्लाइट।
न्यूजीलैंड अभी भी लक्ष्य से 341 रन दूर है। दिन का खेल खत्म होने तक मिशेल सैंटनर आठ और ल्यूक रोची अड़तीस रन बनाकर खेल रहे थे। भारतीय स्पिनर आर अश्विन ने दूसरी पारी में तीन विकेट झटक कर टेस्ट क्रिकेट में 200 विकेट पूरे कर लिए।
ये आउट।
इससे पहले भारत ने चेतेश्वर पुजारा और मुरली विजय की शानदार पारियों की बदौलत दूसरी पारी पाँच विकेट पर 377 रन पर घोषित कर दी। पुजारा ने 78 जबकि मुरली विजय ने छिहत्तर रनों की पारी खेली। बात करते हैं खास शख्सियत की। मशहूर गायक हेमंत कुमार की आज पुण्यतिथि है। हेमंत कुमार ने संगीत निर्देशक और फ़िल्म निर्माता के रूप में भी एक अलग पहचान बनाई। हेमंत दा के नाम से जाने वाले हेमंत कुमार के गीत आज भी फिजा में गूंजते हैं। उन्होंने हिंदी, बंगाली और अन्य भाषाओं में कई गीत गाए। उन्हें दो बार राष्ट्रीय पुरस्कारों से भी नवाजा गया। 26 सितंबर उन्नीस सौ नवासी को उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया।
वो कैसे लोग थे जिनके प्यार को प्यार मिला। हमने तो जब कलियाँ मांगी, कांटों का हार मिला।
भारतीय सिनेमा के सदाबहार अभिनेता देवानंद की आज जयंती है। अभिनेता के तौर पर देवानंद के करियर की शुरुआत साल 1946 में हम एक हैं फ़िल्म से हुई थी। सिनेमा में योगदान के लिए उन्हें कई पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया। एक नजर उनके फिल्मी सफर पर।
गाता रहे मेरा दिल, तू ही मेरी मंजिल।
छह दशक तक दर्शकों के दिलों पर राज करने वाले सदाबहार अभिनेता देवानंद को एक्टर बनने के ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए कड़ा संघर्ष करना पड़ा। हम एक हैं से बतौर अभिनेता देवानंद ने सिने करियर की शुरुआत की। 1948 में रिलीज हुई फ़िल्म जिद्दी देवानंद के फिल्मी करियर की पहली हिट फ़िल्म साबित हुई।
ये कौन आया रे करके ये सोला सिंगार, ओ कौन आया।
गुरुदत्त के निर्देशन में बनी फ़िल्म बाजी की सफलता के बाद देवानंद ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
छोटे से कसूर पे ऐसे हो खफा।
रूठे तो हुजूर थे मेरी क्या खता।
देवानंद की चाल, मुस्कुराहट और बालों के मामले में अपना अलग स्टाइल था। उनकी संवाद अदायगी की भी एक खास अदा थी।
जब दरवाज़ा खुला तो मैं दंग रह गया।
दो हसीन आँखें मेरी तरफ़ देख रही थीं और दिल धड़क धड़क कर कह रहा था कि जॉनी बेटे, तेरी मंजिल यहीं पर है।
देवानंद ने paying guest, Baazi, jewel thief, CID, Johnny Mera Naam, Ameer Garib, Warrant, Hare Ram Hare Krishna, Des Pardes और गाइड जैसी कई हिट सुपरहिट फ़िल्में दी।
हज़ारों गरीबों की उम्मीदों पे पानी फिर जाएगा, उनका विश्वास मिट्टी में मिल जाएगा। मुझे क्या समझेंगे? ढोंगी, धोखेबाज।
उन्होंने अपनी production film Navketan international film की स्थापना की और इसके बैनर तले 35 से ज़्यादा फ़िल्में बनाई। उल्लेखनीय योगदान के लिए देवानंद को 2001 में पद्म भूषण सम्मान से नवाजा गया और 2002 में उन्हें दादा साहेब फाल्के से सम्मानित किया गया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
मेरी सांस। आग में फेंक दो, मैं चलूँगा।
और अब आखिर में एक नजर हेडलाइंस पर। उरी हमले के दोषियों को कड़ी सजा देने का प्रधानमंत्री का ऐलान। संयुक्त राष्ट्र महासभा में विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का संबोधन आज। ढाई महीने बाद कश्मीर में खुले बाजार और पेट्रोल पंप। बाढ़ से तेलंगाना में स्थिति गंभीर, 11 की मौत। आंध्र, तेलंगाना और कर्नाटक में एनडीआरएफ की 17 टीमें तैनात। विदर्भ में आज भारी बारिश की चेतावनी। आठ उपग्रहों को लेकर पीएसएलवी सी थर्टी फाइव ने भरी उड़ान। समुद्र और मौसम से जुड़ी जानकारियाँ जुटाने में मिलेगी मदद। अमेरिका, कनाडा और अल्जीरिया के पाँच उपग्रह भी शामिल। कानपुर टेस्ट में इतिहास बनाने की ओर भारत। पांचवें मैच में जीत के लिए छह विकेट की दरकार। 200 विकेट लेकर आर अश्विन बने सबसे तेज गेंदबाज। सीरिया पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक। रूस और अमेरिका ने एक दूसरे को ठहराया जिम्मेदार। अलेप्पो में हवाई हमलों में अब तक डेढ़ सौ से ज्यादा की मौत। और फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। आगे देखिए कलम गवाह है। नमस्कार।